तो दोस्तों नमश्कार आप सभी का फिस्के स्वागत है आप एके चैनल उशा की किरण में दोस्तों आज हम रिव्यू करने वाले हैं आईशर पिरो 3014 का जोकी CNG वेरियंट है दोस्तों डिजल वेरियंट का पहले में रिव्यू बना चुका हूँ उसका लिंक आपको डिस्क है इस गाड़ी के अंदर आपको CNG वेरियंट मिल रहा है और यह काफी फ्यूल अपीशेट वीकल है तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम इसके डाइमेंशन के बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों यह जो गाड़ी है आपको दो त्रे के वील बेस आप्शन में आती है 3800 और के वील बेस में और इस गाड़ी के अंदर दोस्तों आपको 17.2 फिट और 20 पिट के लोडिंग कार्गो आप्शन इस गाड़ी के अंदर मिलते हैं दोस्तों यह जो गाड़ी है 4x2 एक्सल कॉन्फिगरेशन के साथ में आती है इसलिए आपको इस गाड़ी के अंदर 6 प्लस 1 टायर का सेट मिलता है जो की 8.25 आर 20 इंचेज के 16 प्लाय रेटिंग वाले रेडियल टायर होते हैं दोस्तों इस गाड़ी के अंदर आपको कंपनी फिटेट जो कार्गो बाड़ी बॉक्स बोड़ी मिलती है वो काफी वजबूत और बैतरी हिन स्टील से बनाई गई करता हूं तो इसके अंदर आइसर का E494 CRS 4-4 वाल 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 इंचन यूज किया गया है जो की वाटर कुल इंचन होता है टीसी आईसी टेक्नोड़ी वाला दोस्तों जो की पावर देता है हमें 147SB का 2400 आर्पेम पर और 3760 CC वाला इंचन होता है इस इंचन से हमें और 30ड बॉड़ी ऑप्सन के अंदर 250-430 लीटर के फिल टैंक मिल जाते हैं दूसरी बात आपको अगर 20 वाली बॉड़ी ऑप्सन के साथ में लेते हैं तो आपको 500 लीटर के सिलेंडर्स इसके अंदर फियूण यारी कि सिए एंजी को फिल करने के मिल जाते हैं और यहां पर सारे के सारे आपको आपकी जो gas है उसके control के सारे के सारे आपको यहापे switches वगरा मिल जाते हैं दोस्तों यह जो गाड़ी है इस गाड़ी के अंदर अगर electricals के बारे में मैं आपको बताऊं दोस्तों चार साल unlimited kilometer की warranty मिलती है engine और gearbox के उपर और तीन साल unlimited kilometer warranty मिलती है on vehicle के उपर दोस्तों इस गाड़ी का जो cabin होता है यह semi suspended cabin होता है manually tiltable cabin होता है अगर किसी भी परकार का inspection करना है तो इसको manually tilt करके inspection किया जा सकता है अभी दोस्तों हम इसके cabin के अंदर features के बात कर लेते हैं कि इसके door के ऊपर आपको glasses up down करने के और door open और कुछ grab handles मिल जाते हैं साथ ही इस गाड़ी के अंदर दोस्तों driver के comfort को ध्यान में रखते हुए इसके लिए जो seat दी गई है उसका 6-way में direction के द्वारा adjustment किया जा सकता है अब दोस्तों इसके अगर और अपन optional features के बारे में बात करें दोस्तों तो इस गाड़ी के अंदर दोस्तों आपको air condition, power window और music system जैसी facility optionally मिलने का provision होता है और इस गाड़ी के अंदर दोस्तों आपको जो steering मिलता है वो tilt with the telescopic function वाला steering होता है जो की काफी easy to rotate है, easy to drive इसके अंदर steering मिलता है दोस्तों अगर मैं इसके instrument cluster के बारे मैं आपको बताऊं तो आपको काफी सारी information आपको dashboard के उपर सो होती है एक colorful instrument cluster जागरत होता है जैसे आपकी को own करते हैं जहां पर आपको digital और analog group से काफी सारी information सो हो जाती है like speedometer, engine rpm, fuel, gas, temperature इस तरी की सारी-सारी facilities सो होती है दोस्तों इस गाड़ी के अंदर ambuster technology का use किया गया है ambuster technology मतलब यह कि जब आपकी गाड़ी खाली है या जब आपकी गाड़ी पे load है तो आप अपनी गाड़ी को payload capacity के अनुसार driving board में select करके गाड़ी को चला सकते हैं इससे कि आपकी गाड़ी का mileage जो है वो optimum से optimum mileage मिलता है इस गाड़ी के अंदर दोस्तों driver की comfort को ध्यान में रखते ही cruise control जैसी facility को भी दिया गया है और ये जो गाड़ी है दोस्तों इसके अंदर आपको air brake with exhaust brake और ABS facility के साथ में कुछ service वाली चीज़े मिलती है यानिकि safety related ये चीज़े मिल जाती है साथ ही दोस्तों इस गाड़ी के अंदर आपको mobile charging की facility भी मिलती है और co passengers जो seat मिलती है दोस्तों वहाँ पर भी आपको दो लोगों के लिए काफी बहतरी फैब्रिक अपॉल स्टे के साथ में आपको driver और co passenger दोनों की दोना seats मिलती है साथ ही आपको dashboard के उपर कई सारे utility space भी मिल जाते हैं नीची के side में आपको एक lockable glove box मिलता है जहां पर आप अपना चोटा मोटा कुछ सामान रख सकते हैं अब दोस्तों इसके gearbox के गर हम बात करें तो इसके अंदर दोस्तों 7-speed manual transmission वाला hybrid gear shift lever के साथ में इसका gearbox मिलता है जो कि आईशर का 5M7-2N gearbox होता है जिससे कि हमें 26% की gradability मिलती है साथ ही cabin के अंदर आपको एक fire extinguisher भी मिलता है जो कि आपकी किसी आकस्मिक समय में या आपके काम आता है और पीछे की side में आपको एक window भी मिल जाता है जो कि रोश्नी और हवा के लिए आपके समय समय पर काम आता है दोस्ति इस गाड़ी के माइलेज के बारे में मैं आपको बटाऊं तो काफी fuel efficient गाड़ी हर होती है आईशर की लेकिन ये CNG variant है तो ये भी लगबग आपको 9.5 तक का जैसा कि drivers का feedback है उतना माइलेज वो लोग निकाल पा रहे हैं दोस्तों अगर आपको मेरा ये चोटा सा review अगर पसंद आया है तो प्लीज आप इसको लाइक करके अपने दोस्तों में शेयर आवश्य करें और अगर आप किसी आईशर की गाड़ी के बारे में review चाहते हैं या देखना चाहते हैं तो मैंने पहले काफी सारे वीडियो बनाये हुए हैं जिसका मैंने आईशर लवर कर के एक playlist का नाम दिया है जो आप मेरे playlist में देख सकते हैं और उनमें भी अगर आपको नहीं मिलता है तो आप मुझे comment box में लेखें मैं आपके लिए और भी review ले करके आऊँगा तो दोस्तों आज के लिए इतना कल फिर मिलेंगे उमीद करता हूँ आप सभी इसी तरह से मेरे से जुड़े रहेंगे और जो लोग नए आये हैं मेरे चैनल पर आज उन सभी से एक आग रहे है एक निवेदन है कि मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लिए दोस्तों आज ये की चोटा सा रिव्यू था आईशर 3014 CNG वेरियंट का जो की 7SB येर बस से लैस है और ये गा मेरे जाए इाइब रहे हैं मेरे चाह पर आप आपूशार 3014 से निवेर निवेर बस आपा आप आपार 5